क्या आपके laptop में window 10 है और आप चाहते हैं कि बीना data loss हुए बीना video, audio, photo, कोई document, कोई file उरे आपके laptop में window 11 install हो जाए ये video especially आप ही के लिए है मैं आपको इस वीडियो में ये दखाया हूँ कि किस तरीका से आप अपने laptop में window 11 कैसे install कर सकते हैं सोगाज मैं उन्जिनियर राजा और मैं आपसे सेस करता हूँ कि अभी तक आपने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो इस रेर बटन को दबा के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और इस तरीका का नया नया वीडियो स्पाई या प्रोजाना चैनल सब्सक्राइब करते ही आपको साथ ही में बेल के बटन प्रेस कर लिजिए बेल के बटन प्रेस करने से यह होगा कि मैं पढ़े नया नया वीडियो अप्लोड करता हूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुचेगा तो बेल के बटन को प्रेस कीजिए इसके बाद आल कर दीजिए आल करने से यह होगा मैं पढ़े नया या वीडियो अप्लोड करता हूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक मुचेगा तो मैं आपको इस वीडियो में यह बताया हूँ कि किस तरीके से अगर आपके लेप्टॉप में विंडो 10 है तो अगर आप चाहते हैं कि बीना डेटा लॉस हुए बीना फोटो, वीडियो, ओडियो, फाल, डोकुमेंट या कुछ भी आपके लेप्टॉप में है वो नहीं उड़े और आपके लेप्टॉप में विंडो 11 इंस्टोल हो जाए तो इस वीडियो को आप कम्प्लीट्ली लास्तक जरूर देखेगा मैं आपको इस वीडियो में ये बताया हूँ कि आप पहले उसको चेक कर लेंगे कि आपके कम्प्यूटर विंडो 11 के लाइक है की नहीं आपके कम्प्यूटर में विंडो 11 इंस्टोल होगा या नहीं उसको पहले चेक करेंगे के बाद ही आप window 11 download करके उसको install कर सकते हैं तो मैं आपको इस वीडियों पूरा तरीका बताया हूं कि किस तरीका से आप window 11 आप खुद से ही कैसे अपने laptop में install कर सकते हैं तो इस वीडियों को आप completely last तक चलूर देखिएगा अगर आप जो है window 11 दुकान वाले के पास वहां पर भाई आपको जो है 800 से 1000 रुप्या ले लेगा बस यही काम करने के लिए आपको पता भी नहीं चलेगा क्या करके देदिया विंडो इंस्टोझ, जो है आपका अगर है और आप चाहते हैं कि विंडो 11 इंस्टॉल करें तो ये वीडियो को आपको लास तक जरूर देखना हुआ तभी आप सब कुछ सीख पाएंगे किस तरीका से विंडो 11 अपने लेप्टॉप में इंस्टॉल किया जाता है तो इस वीडियो को आप लास तक जरूर देखेगा चलिए वीडियो को सुरू करते हैं आपके लेप्टॉप में विंडो 10 है और आप चाहते हैं विंडो 11 अपने लेप्टॉप में इंस्टॉल करें बीना डेटा लॉस किये तो आपको क्या करना है को भी ब्राजर को ओपन करना है और ओपन करने के वादि यहां पर आप देख रहें कि अप डालिए यहां पर विंडो 11 तो आपके सामने में कुछ इस त्रीका से यह उप्शन आपको देखने को मिल दाता है अब आप यह पहले चेक कर दिए कि क्या आ है यहां पर आपको कंप्योंट्रों जांट किया रहा तो यहां पर देखिया डाउनलोड पीच्राओ यहां पर यहां पर देखिया है यहां पर तो यहां पर देखें कि यह download भी हो चुका है आपको इस पर click कर देना है यहां पर आपके सामने कुछ यह option open होके आये तो आपको क्या करना एक बार इसको read कर लेना है इसका time को accept करेंगे और यहां पर install वाले क्लिक करके आपको पहले इसको install करना पड़ेगा यहां पर आपको यह वाल अप्लिकेशन को जो है install करना ही पड़ेगा यहां पर देखेंगे विंडू PC health check setup मतलब आपके इसके लिए available है या नहीं वह आपको पहले यह application को download करके install करके आपको इसको चेक करना पड़ेगा तो पहले क्या कि जो मैं बताया हूं वह आप तरीका करके इसको पहले क्या कीजिए आप जो है इसमें install कर लीजिए यहां पर देखें प्रोसेसिंग स्टार्ट है जैसे यह यहां पर क्लिक करके सकते हैं तो यहां पर यहां पर छॉपर कर लेजिए दुक्त कर लेजिए अगर आपके computer में कुछ problem है तो यहां से नहीं होगा अगर आपके computer में कुछ problem नहीं हे तो बहुत सैनी से यहाँ से window eleven , install कर सकते हैं यहाँ पर देखे कि मेरा j Vere Sell नहीं हो सकता है क्विन की यहाँ पर कुछ जो है आपको option यहाँ यहलोwill आप संब्सक्र retract तो आप लेवाइन में इन्सट नहीं कर सकता हूं विदॉअ option यहां पर आपको पूरा के पूरा यहां पर green जिसे यहां पर नीचे है Green दखाये तब्ण क्ँडुपर्स के बहुत कोंप्यूटर है उसमें बहुत हीजी तरीकी से Windows 11 बिना data loss किएया वन्सकोंड कशिकते हैं तो इंस्टोल कैसे किजिएगा पहुआ तो यह से जिए डावलोड वाले प dolphins करते हैं तो यहांपर देखिए कि आपको है प्वर हो कर डाउनमोड दाउलोड हो करके आजाए यहांपर डाउनलोड हो करना डींट नहीं जो है आपको इसमें कम से कम घंटा वर टाइम लाएगा मतलब 50 से 7 मिनट का टाइम लाएगा मतलब यह घंटा का टाइम भी लग सकता है इस वींडो को इंस्टाल करने में तो आप घृबाइएगा नहीं अपने सिस्टम को जो है चैन्सन फेरी करके छोड़ दीजिये और इसक को install कर सकते हैं तो यहांप को देखिए मैं यह से पहले आपको बताया हूँ कि मेरे सिस्टम में जो विंडू एलेवन इंश्टोल नहीं होगा आपके इंश्टम ने विंडू 11 जो इंस्टाल मतलब बोला जा रहा है कि पहले आप जो है अपने PC का health check कीजिए कि आपके PC में मतलब आपके computer में यह जो है Windows 11 आपका available है या नहीं तो जैसे मेरी case में नहीं था जिसमें आपको पहले बताया हूं तो यहां पर वही यहां पर option open होके आ रहा है आपके computer या laptop में यहां अगर जाएगा install होने के बाद बिल्कुल आपको इस तरीका से यहां पर देख रहे हैं इस तरीका से आपके system पर सोग करेगा सोगा इस तरीका से बहुत ही easy और आसानी से अपने laptop में अगर आपका Windows 10 है तो चेक करने के बाद जो है अगर आपके computer या laptop में अगर एफ लेबल होगा तो जो download हो जाएगा अगर नहीं होगा तो यहां पर में देखाया हूं कि यहां पर इस तरीका से सोगा इस तरीका से बहुत ही आसानी से आप जो है अपने laptop या computer में Windows 11 download कर सकते हैं उसको आप यूज कर सकते हैं बिना data loss कि आपके computer से कुछ भी नहीं उड़ेगा जैसे photo video या में install किया जाता है सो आई होब कि यह वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए अपने फ्रेंट के साथ करिए अगर आपके दिल में कोई confusion हो तो comment box मुझा के comment करके पूछ सकते हैं